हेलो अब्रोवान वरे बरे गडिर निंग कैसे हो खोब करता हूँ आप सब लोग अच्छे ही होंगे शूफरेंड्स पांच माई की एससेल क्लास में आप सब लोगा बहुत बहुत श्वागत है शबी लोग एक बार बताएंगे वाइस क्लियर आ रही है और सभी बच्चे जो हैं important question को हम लोग solve करेंगे जिस level के exam में question पूछे जाते हैं ओके ना चलिए सबी को एक बार फिर से good evening भाई class को start करते हैं चलिए यहाँ पर daily classes का timing आपके skin पर दिख रहा होगा यह वाली timing को cut करके आप साड़े 6 बजे कर लिजे बाकि इसी timing पर daily class होती है 9 बजे वाली class topic wise की मरी समझ लिजे हर एक class से question आपको देखने को मिलेंगे हो बहू question वही देखने को मिलेंगे तो जाके देख लेना आप ठीक है ना चलिए कुछ भी जानकारी चलिए तो आप हमें contact भी कर सकते हो अगला प्रशन स्वारी पहला प्रशन है कि भगवान स्यू तथा सती के प देख सकते हो क्योंकि इसमें जो कला वरगे में जो question पूछे जाते हैं इसमें gkgs के ही question होते हैं तो आपको तो gkgs तो पढ़ना ही है ना 50 question और reasoning भी पढ़ना है तो reasoning अभी last में कलवा रहा हूं मैं आपको ठीक है चलिए तो यहां पे देखे जो मेला लगता है डीर वो किस म अपको बिलकुन correct हो जोगा बिहार के सारण जिले में चंद्रगप्त मॉर ने किस विसविद्द्दैले में सिछा ग्रहन करने के उपरात मगत पर सासन किया था तो वह है तक्छिसीला विसविद्द्दैले, option C, nash ocean, अलादीन किलजी के आकरमन के शमय देविगरी के सासा देविगरी का सासा कौन था तो राम चंद्र जो है देव था शाशा कुश्च में अगला प्रिशन मदरास के रहत वाड़ी बंदुबस से कौन सम्बंदित रहा था मदरास के रहत वाड़ी बंदुबस से कौन सम्बंदित रहा था मौनरो ओप्शन सी आपका बिलकून करिट ह वहाँ कौन था जिसने गदर पार्टी को सापित किया सीध है एक्जामेच अपने वाला प्रशन है वेरी इंपॉर्टेंट कुश्चन है वहाँ कौन था जिसने गदर पार्टी को सापित किया लाला हरद्याल सिंग option एक अरिट हो जगर नेक्ट कुश्चन नेमलिकित में से किस एक ने भार्टी राष्टी कॉंगरेस की उसे दिवेशन के दश्टा की थी जिसमें पूर्ण सवराज का प्रस्ताव परित हुआ वो कौन थे बताईए option देख लीजिए question भी फिर से repeat कर लीजिए अप लो चपन का option भी करिक्ट हो जगा जब वहाँ लाल नहरू चले ब्रह्म समाच राम कृष्चन मिसन और आर समाच में क्या समाच में क्या समाच थी पताई इन तीनों में क्या समाच थी तीनों ही राजनेतिक उद्देशों के लिए नहीं बने लेकिन तीनों नहीं देश भक्ति की भावना के विकास में सहायता दी है तीनों समाच ब्रह्म समाच राम कृष्चन मिसन और समाच तो 57 का option यह आपका बिलकुन करिक्ट हो जगा नमिनांकित राज शमोहों में से वह कौन सा है जहां यात्री रेल डिबों का जो बड़ी मात्रा में निर्माड होता है वो कहां होता है बताइए 58 का जौब दीजे फटा फटा अंसर करेंगे बाई और चैनल पर पहली बार हो तो शब्सक्राइब जरू को लेना हमारे चैनल से आपको निश्ची दी मदद में लिगी वीडियो को लाइक कर देना शेयर कर देना तो वो राज के शमुह जो है पंजाब और तमिलाडू है अगला वर्शन देखिए यहां पर निमलिखित राज्यों में इसे कौन सहा है जहां अनसूसी सिरणी में कोई जंजाती अबादी नहीं रखी गई है 59 का अंसर दीजे वो है पंजाब ऑप्शन बी नेश्ट कुचन भारत का वह राज्य जो अनाच उत्पातर में अधिकतम अंसदान करता है अपना ही राज है उत्रप्रदिश ऑप्शन डी नेश्ट कुचन निमलिखित में से किस गैस की प्रतिशत मात्रा वायो मंडल में सबसे कम है 61 का जॉब दीजे तो यहां पे nitrogen की बात करें तो 78% हो जाएगा ठीक है और यहां पे oxygen की बात करें तो 20% में लगबग की बात करा हूँ 90 और यहां पे argon की बात करें तो argon आपका 0.93% हो जाएगा और यहां पे आपका carbon dioxide carbon dioxide आपका 0.03% हो जाएगा तो यहां पे सबसे कम कौन होगा बताइए कार्बन डियाकसाइड हुआ option B, next question महा विस्पोटक सिध्धान किस से समधित है यह महा दीपी विस्थापन से समधित है option A आपको बिलकुन correct हो जगा निमलकित में से कौन वित्त आयोग द्वारा की गई प्रतिक संसरत की कुझो है संसरत के प्रतिक शदन के समक्ष रखवाएगा लोग सबाग अधची स्पीकर आपका सही हो जागा अगला प्रशन देखिए यहां पे किस संसोधन से समाजिक धर्मनेर पेच्छता और राष्टी एकता विम अखंडता सब्द भारती संविधान में जोड़े गए थे कौन सा संविधान संसुधन है चाउशट का जौब दीजिए चाउशट का जितने बिलोग यहां भी जौब दे रहे हैं संविधान संसुधन उनका आंसर बिलकुन सही हो जगा विट बिल के लिए जो है किसी पुर्व सुविकरती आवश्चक है किसकी सुविकरती आवश्चक है भारत के राष्टपती की सुविकरती आवश्चक है option C करेक्ट हो जगा सम्विधान में हमारे राष्ट का उल्ले किस नाम से किया गया है शम्विधान में हमारे राष्ट का उल्ले किस नाम से किया गया है बताईए भारत और इंडिया ओप्शन ए करेक्ट हो जगा निमलिकित में से भारत में पहला नगर निगम कहां इस्सापित हुआ सीधे एक्जाम में छपने वाला प्रश्ण है ब्हारत में शप से पहला नगर निगम जो इस्सापित हुआ था भाई मद्रास में हुआ था ओप्शन बी आपका बिलकुन करेक्ट हो जगा ठेक न चलिए भारत में राष्टी जल संसाधन परिशत का अध्ष़ कौन है भारत में राश्टी जल संसाधन परिशत का धश को होने बाई? प्रदान मंत्री हैं, option A आपका बिलकुन करिट हो दगा स्वतंत्र भारत की अर्थ विवस्ता के शंदर में निमलकित में से कौन सी एक जो है स्वरप्रथम घटित होने वाली घटना थी? तो वो थी, banking regulation act का अधनियम, option C, भारति जो बैंक दोरा C, RR में व्रधी से क्या होता है बताईए? अर्थ विवस्ता में मौद्रिक तरहता में कमी आती है, 70 का option B आपका बिलकुन करिक्ट हो दगा नेश्ट कुश्चन आपकी स्क्रिन पे, 14 जुलाई 1922 को Congress कार समिती द्वारा भार चुड़ा अंधुलन का परस्ताव कहां परित किया गया था? ये परित किया गया था वर्धा में, ठीक है न, option B आपका बिलकुन करिक्ट हो जाएगा बहुत important कुश्चन है बई, अगला प्रुश्चन देखिए यहां पे, इस्थाई बंदबस किस के साथ किया गया था? तो ये एक जमीदारों के साथ किया गया था, तो option A आपका बिलकुन करिक्ट हो जाएगा प्रातना समाज के संसापक कौन थे? important दिख लिएज़े, बहुत important कुश्चन है तो प्रातना समाज के संसापक कौन थे? बताइए 73 का जॉब दीज़े से ब्लोग प्रातना समाज के संसापक थे? आत्मा राम पांडुरंग, option A करिक्ट हो जगा भारत में अतिसगन वनों का सरबाधिक छेतर की, जिस राज में पाजाता है, वह है कौन सा राज? वो राज है, अवनाचर प्रदेश, option A आपका बिलकुन करिक्ट हो जगा किस मर्दा को कम सिचाई की अवसकता होती है, क्योंकि वह है मर्दा नमी को रोक सकती है तो वो है काली मर्दा, option B आपका बिलकुन करिक्ट हो जगा मीठे पानी की कलप सर परियोजना और इस दिते कहा? 76 का जवाब दीजेए से ब्लोग भाई तो ये है गुजरात में, option A आपका बिलकुन करिक्ट हो जगा जंगली गदो का ब्भ्यारण कहां है? ये बहुत important question है जंगली गदो का ब्भ्यारण कहां है? ये गुजरात में है, 77 का option C करिक्ट हो जगा Fawn का एक इस्थानी पवन है Fawn एक इस्थानी पवन है किस देश का? Chain, Korea, Japan, Studio Land तो Fawn एक इस्थानी पवन है, Studio Land की भाई option D आपका बिलकुन करिक्ट हो जगा बारती शम्विधान में मूल अधिकारों का विचार लिया गया है कहां के सब्विधान से बताइए बारती शम्विधान में मूल अधिकारों का विचार लिया गया है कहां से? तो ये लिया गया है अमेरिका के सम्विधान से option D आपका बिलकुन करिक्ट हो जगा वीडियो को लाइक रोफ हभी लो लाइक रोश हभी लो तो विती आपातकाल की घोशना आज तक कभी नहीं की गी है तो option D आपका बिलकुन करिक्ट हो जगा भारती करसी में निन्म उत्पादक्ता का कारण है क्या? आवसक्ता से अधिक लोगों का करसी कारियों में लगा रहा है न जोट का छोटा आकार उत्पादन की पिछड़ी तक निक तो उपियुक्स सभी आपके सही हो जाएंगे अगला प्रशन देखी यहां पे भारत में नियोजित अर्थविवस्ता आधारे ते किस पर? सभी लोग 82 को जाप दीजे पीली क्रांती का शम्मंद किस से है? पीली क्रांती शम्मंदित है किस उत्पादन से? तो पीली क्रांती का शम्मंद जो होता है वो किस से होता है? बताइए सब लोग तो देखी यहां पे क्या पूँच रहा है? कि पीली क्रांती शंबंदे थे किस उत्पादन से तो पीली क्रांती का जो शंबंद है तिलहन उत्पादन से है अगर यहाँ पे खादान की बात करें तो खादान का संबंद किसे होता है हारित क्रांती से होता है मत्स का संबंद किसे होता है तो मत्स का जो संबंद होता है नेल क्लब बनाए थे कौन सा बैंक है छेतरी ग्रामीर बैंक पज्ञाब निस्नल बैंक या बारती स्टेट बैंक राइट असर बताईए सब लोग कि बहुत इच्छे बाई सभी लोगों को वाई गुडिविनिंग सभी को गुडिविनिग वा कौन सा बैंक है जिसने करस्तकों के पास आसानी से पहुँचने के लिए किसान कलब बनाए थे 84 का option D करेक्ट हो जगा भारती स्टेट बैंक चलिए निम्नतम समर्थन मूल्य का जो निर्धारक है क्या है तो वो आपका है करसी लागत और मूल्य आयोग option C करेक्ट हो जगा निम्ने में से किस एक पुरा इस्टल से पाशान संस्कृति से लेकर हड़पदा शब्यता तक के संस्कृतिक जो है औसे स्प्राप्ट हुए है कौन सा वो पुरा इस्टल है बताईए वो है मेहर अगड option यहाँ पर B आपका बिलकुन करिक्ट हो जगा ठीक ना चलिए यह मेहर अगड़ाए कहाँ पर बलोचिश्टान पाकिस्तान में है बुद्ध ने सरवादी कुपदेश कहां दिये थे बुद्ध जो है सरवादी कुपदेश कहां पर दिये थे बताईए सब लोग चलिए लाइक की संक्या बहुत ही कहमा तो फड़ा फड़ वीडियो को लाइक कर दो शब लोग और चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना इस चैनल से आपको निश्चीदी मदद मिलीगी गौतम बुद्धिजी जो है सरवादिक उपदेश कहां पर दिये थे तो यहां पर पूछा जा रहा है कि गौतम बुद्धिजी जो है सरवादिक उपदेश कहां पर दिये थे सरबस्ति में दिये थे, क्यों दिये थे, क्यों दिये थे, क्योंकि जब ये उपदेश दे रहे थे, सरबस्ति में, तो उस समय वहाँ पे वर्षा हो रही थी, वर्षा रुकी ही नहीं रही थी, इस वज़ें से सरबादी उपदेश दिये थे, ठीक है ना, और इनका जन्म लु किये थे तो वो था भाई चंद्रगुप प्रथम option B next question मिलिकेत में से भारती रश्ची कॉंग्रेश के किसा द्वीशन में महात्मा गांधी ने कहा था कि गांधी मर सकते हैं परतु गांधी बास सदयों बना रहेगा तो कौन सा द्वीशन है 89 का जौब दीजे सब लोग तो करांची अद्वीशन आपका सभी हो जगा करांची अद्वीशन next question देखिए महात्मा गांधी धरसना नमक गोदाम पर कॉंग्रेश करिकरताओं के धावे के समय कहा थे कहा थे भाई बताइए सब लोग यहरवदा जेल में थे option A next question कांग्रेश ने सवराज परस्ताओं वर्ष 1905 में परित किया परस्ताओं को उद्देश यथा क्या बाई बताइए स्वासासन सो निशीत करना था इसका उद्देश option B आपका बिल्कुन करिक्ट हो जगा भारत में पर्थम अगला प्रशन देखिए काहीरा का समय ग्रीन विच से दो गंटा आगे है आता है या इस्तित है किस पर बाकी क्लासेस आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हो प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएंगी यह 30 डिगरी पूर्वी देशांतर प्रशिद है ठीक ना चलिए जिस खनेच के कारण चिली प्रसिद है वा है नाइट्रेट है option C करिक्ट हो जगा भारत के किस परांत में सरवप्रतम साम मेवादी सरकार की सापना होई है केरल में होई है तो option C आपका बिलकुन करिक्ट हो जगा भारत में संसत द्वारा बंदूओं मजदूरी को जो है प्रदिबिन्वित करनेवाला अदनियम परित किया गया था किशवर्स ये किया गया था पंदरा सौरी 1976 में option B करेक्ट हो जगा भारती सम्विधान में संसोधन करके सिच्छा का दिकार कप जोड़ा गया था एक अपरेल 2010 को जोड़ा गया था नेश्ट कोशन देखे भारत के शम्विधान का निमलिकित में से कौन सा अनुशेद प्रेस की सौतनतरता से सम्मदित है इस ताल लगा के नोट के लिए वेरी इंपॉर्टन कोशन आपके एक्जाम के लिए तो प्रेस की सौतनतरता से शम्मदित जो अनुशेद है 19 है option A करे भारत में स्थिर मोल्यों का सकल राष्टी उत्वात के प्राकलन के लिए वर्तमान में अधार वर्स क्या है ये वाला है 1999 से 2000 वर्जिक बैंकों में गैर निस्पादी परिसंपतियों को अर्थ क्या होता है वसूली नहीं होती है चले reasoning के question स्टार्ट हो रहे हैं solve करेंगे ये pen copy लेगे बैड़ ये अब लोग solve करिए reasoning के question तो देखें यहाँ पे 4 और 6 ये दोनों आपके common है ठीक है ना तो एक का क्या हो जाएगा पांच हो जाएगा तो option यहाँ पे आपका जो है बी वाला बिलकुन correct हो जाएगा चार तासा 6 क्या हैं दोनों उभय निष्ट है ठीक है तो यहाँ पे केवल एक बचा और ये इस वाले पासे में केवल पांच बचा तो एक का पूजित क्या हो जागा ठीक है चलिए निम्ड में से कौन सी आकरती संगीतकारों वाददकारों और वाइलेन बजाने वालों को पर दश्रित करती है कौन सी आकरती है वो बताईए तब लोग कौन सी आकरती संगीतकारों वाददकारों और वाइलेन बजा लों को तो देखें सबसे पहले हम आकरती बनाएंगे वाददकारों की अब संगीतकार इसी के अंदर आएंगे वाइलेन बजाने वाले भी इसी के अंदर आएंगे तो यहाँ पर एवाला किसे है जिस प्रकार पुस्तक का संबंद प्रकासक से है तो फिल्म का संबंद किसे होगा तो प्रकासक क्या होता है पुस्तक को प्रकासित करता है तो निर्माता फिल्म को जो है निर्मित करते हैं तो यहां पर D आपका बिल्कुन करेट हो देगा चलिए यह फिल्म है तो फिल अंतर पता करेंगे, F और A के बीच का, I और D के बीच का, L और G के बीच का, M और H के बीच का, देखे, F और A के बीच का हम अंतर पता करेंगे, तो यहां पे माइनस पांच आएगा, I और D के में भी माइनस पांच, और L और G के में अंतर जो है, 5 का है, M और H में भी 5 का अंतर है ठीक ना मतलब 5 5 minus किया गया है तरीके इस सैयसे बोल सकते हो अब उसी प्रकार हम M में भी minus 5 कर देंगे तो यहाँ पे H आजाएगा I में करेंगे तो D आजाएगा L में करेंगे तो यहाँ पे G आजाएगा और K में करेंगे तो F आजाएगा HDGF ये वाला C वाला बिल्कुन correct हो जागा 24 का शार्ट से संबंद है तो 210 का संबंद किसे हो जाएगा तो यहाँ पे 24 कैसे आया 60 कैसे आया 210 कैसे आया तो तभी आप यहाँ पे पता कर पाएंगे तो 24 देखिए 3 का cube है देखिए 3 का cube करके माइनस 3 कर दिया गया मतलब 3 का cube कितना होता है 27 होता है 27 में 3 माइनस कर दिया गया तो यहाँ पे 24 आ गया उसी परकार यहाँ पे 4 का cube तो 4 का cube कितना होता है 64 होता है 64 में वही 4 माइनस कर दिया गया 60 आ गया अब यहाँ पे 210 210 में क्या करेंगे हम मतलब यह 6 का क्यूब है तो 6 का क्यूब में से माइनस 6 कर देंगे तो 210 आ जाएगा अब यहाँ पर 6 के बाद हम 7 का क्यूब करेंगे 7 का क्यूब में से 7 ही माइनस कर देंगे तो यहाँ पर क्या आ जाएगा 7 आ जाएगा मतलब माइनस करेंगे तो यहां पर 336 आ जागा क्या जागा 336 ठीक है ना चलिए निमलिकित में से उसे चुनिए जो अन 3 से भिंद है फड़ा फड़ा अंसर देने का प्रयास करेंगे और वीडियो को लाइक करदो यार सब लोग अपराध तथा आरोप एक दूसरे के समनार थी है तो बाकी जैसे आपका विपरीतार्थक हो जागा तो यही आपका मतलब सही है चलिए इसमें से विसम कौन सा है बताए चारों में से इनके इनके बीच का मतलब डिफरेंड पता करिए तो यह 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 आपका सेम है तो यह अलग हो जागा क्यों कि जी और एच यहाँ पे जी और जे के बीच का हम अंतर पता करेंगे तो प्लस तीन का अंतर है जे और यहाँ पे जो है ओ के बीच का अंतर पता करेंगे तो यहाँ पे 5 का अंतर है और यहाँ पे O और V के बीच का अंतर पता करें तो प्लस 7 यानि कि 3, 5, 7 का अंतर इन तुनों में है और यहाँ पे अलग हो जागा देखे, B और F के बीच का अंतर कितना है यहाँ पे 4 पहिले आ गया C, D, E, F उसके बाद यहाँ पे F और J के बीच का अंतर प्लस 4 का है J और Q के बीच का अंतर 7 का है तो यह आपका अलग हो गया 14, 19, 17, 18, 42, 43 और 21, 16 में से अलग कौन सा है, विसम कौन सा ही आपको उताना है अठवा का जाब दीजे सब लोग यहाँ पे आपका यह वाला विसम हो जाएगा, ठीक है चलिए, दीए गए 4 वेकालपिक समुच्चों में से वा संख्या समुच्च छाटी है जो प्रश्ण में दीए गए संख्या समुच से सरवाधिक मेल खाता हो जैसे दीए गए सेट यह वाला, 2, 14, 16 यह 2, 14, 16 है न, इसे से काउन सा मतलब बिलकुन इसी तरीके से जो है सम्मथ रखता है यह आपको बताना है जो सरवाधिक मेल खाता हो इसमें 9 का जवाब दीजे सब लोग भाई तो यहाँ पे 2 और 14, 14 और 16 में जैसे 2 और 14 के बीच का अंतर कितना है 2 का अंतर है तो उसी परकार यहाँ पे देखेंगे यह वाली में 4 और 16 में कितना है 12 और 16 और 2 में 2 तो 4 दो इसमें भी अंतर है मतलब 12 और 4 का यहीं आपका सही हो जगा नीचे एक अनुकरम दिये गए है जिसमें एक पद लुप्त है तो लुप्त पद को आपको छाटना है सीरीज का यह कुश्चन है देखी हम इधर से चाहे पता कर लें चाहे इधर से पता कर लें देखी 143 और यहाँ पे 99 का जो अंतर है वो 44 का अंतर है 99 और तिर्शट के बीच का जो अंतर है वो मतलब 36 का है और यहाँ पे 3 और 15 के बीच का अंतर कितना है 12 का अंतर है अब यहाँ पे देखना 36 और 44 के बीच का अंतर कितना है 8 का अंतर है तो मतलब 8-8 यहां पर जोड़ा गया है, यह समझ लेज़े, 8-8 जोड़ा गया है, तो यहां पर देखे, ऐसी कौन सी संख्या आएगी, वो आपको उताना है, तो यहां पर देखे, 35, 35 को हम रखेंगे, तो 15 और 35 के बीच का अंतर कितना आएगा, 15 और 35 के बीच का, 20 आएगा, तो देखना, यहां पर 8-8 का अंतर सब में आ रहा है, तो यही 35 आपका सही हा जाएगा, ठीक है, चलिए, बहुत इच्छे, यहां पर यह लाश्ट में जो दिया गया है, संख्या, इसमें भी आपको पताना है, यह कोश्चन मार की जगा पे कौन सी संख्या आएगी, जैसे यहां पर 36, 91 है, तो इसी को मतलब परिवर्तित करके यहां पर लिख दिया गया, तो 93, 91, 91 को यहां पर 36, 91 लिख दिया गया, तो 36, 91 को हम लिख देंगे, यहां पर 39, 91, ठीक न, यहां पर यह option B आपका बिलकुन correct हो देगा, समझ में आ गया होगा, जैसे 6 को यहां पर पहले लिख दिया गया, 9 को दूसरे नमबर पे, उसकी बाद 3 को पहले और एक को बाद में ऐसे लिख दिया गया है, यहां पर question mark की जगह पे कौन सा आएगा, अच्छर, यह संख्या, 9, 3, 12, 12, 6, 18, 3, 3 add किया जा रहा है, तो 6 में हम 3 add करेंगे, तो 9 आ जागा, तो 18, 9 कितना हो जागा, 27 हो जागा, तो D आपका बिलकुन correct हो जागा, चलिए, यहां पर question mark की जगह पे कौन सा जो है, सिंख्या आएगा, फड़ा फड़ा अंसर करिए भाई से ब्लोग, देखिए यहां पर 40, 30, कैसे आया, यह पता पहले करना पड़ेगा, आपको, 5, 2, 10, 10, 8, 80, 80, 80 को 2 से यहां पर divide कर दिएगा, 40 आ गया, 5, 20, 23, 60, 60 को यहां पर 2 से डिवाट करेंगे, तो यहां पर कितना आएगा, 30 निखल के आ जाएगा, 2, 1, कम, 2, 10, 2, 20 20 को 200 डिवाइट करेंगे तो 10 निकल के आजाएगा चलिए एक कुट भासा में इसको जो है ऐसे लिखा जाता है तो इसको कैसे लिखा जाएगा इसको लगाना आप लोग ठीक है बिल्कुन सरल प्रश्णा है यह दी ब्रादर को ऐसे लिखा जाता है सिस्टर को ऐसे तो यह इसको रॉबर्स को कैसे लिखा जाएगा देखे चागुदा का बहुत सरे लोग ठीक जाब दे रहे हैं तो उनका अंसर बिल्कुन सही है ठीक ना चलिए बहुत एच्छे ऐसा ही आप लोग जाब दिया करो 15 का जाब दीजी रॉबर्स को किस संख्या में लिखेंगे इसी में से आपको बताना जैसे आर है न तो आर का कोड यहां पर क्या है लाश्ट में चार है तो चार हो जागा तो उसी प्रकार आपको यहां पर पता कर लेना तो यहां पर 15 को जो आपसन सही होगा डी वाला सही हो जागा ठीक है बिलकुन नॉर्मल कोश्चन है शो फ्रेंड्स यह थी आज की जो है क्लास 5 माई की क्लास कैसी रही क्लास कमेंट बाक्स में अपना फीडबाइक जरूर देना ऐसी ही डेली क्लास देखने के लिए अभी कभ आपना डाउट के लिए अगड़ सकते हो चले थाएंक उश्रमाच इसकी पीडियाप आपको टेलीक्राम पर मिलतागी और भी रिजनिंग की कोश्चन में वहां पे सेंड़ कर दूँगा ताकि आप अपनी अच्छी से प्रैक्टिस कर लेना साइंस इस्टीम आपका है तो स थैंक यू श्रमाच बाबाए ठेक क्याव